दोस्तों, कई बार क्या होता है कि पति पत्नी के बीच में कोई छोटा सा विवाद हो जाता है, कोई छोटा सा झगड़ा हो जाता है, कोई छोटी सी बात हो जाती है और वो विवाद, वो बात, वो झगड़ा है जो एक विकराल रूप भी धारण कर लेता है, यानी कि वो विकराल रूप इस हद तक बढ़ जाता है कि अंत में यहाँ पे पति पत्नी का रिश्ता ही टूट जाता है, यानी कि दोनों का डाइवोर्स हो जाता है, मतलब तलाक हो जाता है। अगर वो छोटी सी बात, वो छोटा सा कारण, वो छोटा सा विवाद, छोटा सा झगड़ा अगर वहीं पे शांत हो जाता तो यहाँ पे ये बात आती ही नहीं, यानी कि तलाक तक वो है जो मामला पहुँचता ही नहीं और यहाँ पे दोनों का रिश्ता है जो अच्छे से चलता रहता। पर यहाँ पे दोनों परिवारों की एक नासमझी होती है, पति पक्ष की भी होती है, पत्नी पक्ष की भी होती है, जिस वजह से है जो मामला इस हद तक ये छोटी सी बात की वजह से बढ़ जाता है। तो यही पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। पति पत्नी के बीच में अगर कोई भी विवाद है तो ये है जो बहुत ही महत्वपूर्ण एक रियल कहानी आपके सामने है, जो इसके माध्यम से आपके समझ में आएगा कि यहाँ पे क्या होता है, पति पत्नी के बीच में किस तरीके से एक छोटे से विवाद की वजह से बात है जो कहाँ तक पहुँचती है और उसका अंतिम परिणाम है जो क्या होता है। तो यहाँ पे सभी को जानना बहुत ही जरूरी है, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। ऐसी जानकारी है जो आपको हर जगह बार बार नहीं मिलेगी, इसलिए आपसे पर्सनल रिक्वेस्ट है कि आप अंत तक बने रहिए, तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी। और मैं हूं आपका advocate jitendra, और आप अपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा दीजिए। तो नमस्कार दोस्तों, इस कहानी के जरिए से मैं क्लियर कर देता हूं कि यहाँ पे क्या होता है कि पति पत्नी के बीच में कोई विवाद हो जाता है, कोई छोटा सा झगड़ा हो जाता है और वहाँ पे झगड़ा होता है एक फंक्शन के अंदर, यानी कि एक फंक्शन होता है, एक प्रोग्राम होता है, वहीं पे है जो पति पत्नी के बीच में एक झगड़ा हो जाता है, जहाँ पे पति पक्ष के भी रिश्तेदार होते हैं, पत्नी पक्ष के भी रिश्तेदार होते हैं, यानी कि इनके सभी के घर वाले वहाँ पे होते हैं, जो भी मैन मैन है, और इनके सामने है जो एक झगड़ा हो जाता है। और इस झगड़े के अंदर पति क्या करते हैं, पत्नी के दो थप्पड़ जड़ देते हैं। दो थप्पड़ जड़ने के बाद में पत्नी क्या करती है कि जवाब के अंदर पति के ऊपर चप्पल फेंक कर मारती है, जिससे पति के भी लग जाती है। अब क्या होता है कि मामला विकराल रूप धारण कर लेता है। विकराल रूप इस तरीके से धारण कर लेता है कि पति फिर भगते हैं पत्नी के थप्पड़ मारने के लिए, उसको चोट पहुंचाने के लिए, और पत्नी भी फिर क्या करती है, गाली गलौज करती है, धमकियां देती है, यानी कि बुरी तरह से वो व्यवहार है जो करने लग जाती है। जो भी पत्नी के हाथ लगता है उसी की फेंक कर है जो पति के मारती है। अब वहां पे क्या होता है कि दोनों पक्षों के रिश्तेदार और परिवार वाले होते हैं, तो वो भी है जो गुस्सा हो जाते हैं, यानी कि दोनों पक्षों के अंदर ही है जो झगड़ा चालू हो जाता है, पति पक्ष में भी होता है और पत्नी पक्ष के अंदर भी होता है।
दोनों पक्षों के द्वारा है जो एक दूसरे के ऊपर यहाँ पे गाली गलौज धमकियों को प्रहार किया जाता है बहुत ही बुरी तरीके से। अब ये प्रहार किया जाता है तो पति पक्ष अलग हो जाता है और पत्नी पक्ष अलग हो जाते हैं। अब पत्नी को क्या करते हैं, पत्नी के मायके वाले उसके मायके ले जाते हैं, यानी कि पत्नी के मायके ले जाते हैं। अब पति के जो भी हैं, पति पक्ष के लोग पति को बोलते हैं, तेरे को गाली गलौज दी है, तेरे को धमकियां दी है, तेरी क्या इज्जत रह गई है, तेरी अब कुछ भी इज्जत नहीं रही है। तो यहाँ पे वो लोग उस मामले को सुधारने के बजाय उस मामले को और भी गर्म कर देते हैं, यानी कि इतना उसको उकसा देते हैं, परेशान कर देते हैं कि यहाँ पे पति के मन में उस पत्नी के प्रति मन मुटाव हो जाता है। मन मुटाव इस हद तक हो जाता है कि वो लोग उसको मजबूर कर देते हैं पत्नी के ऊपर केस करने के लिए। अब यहाँ पे जो पत्नी पक्ष के लोग हैं वो भी ऐसे ही करते हैं, वो भी बोलते हैं कि हम क्या किसी से कम है, हमारी लड़की के ऊपर उसने थप्पड़ मारे हैं, ऐसा किया है, पहले भी पता नहीं उसने क्या क्या किया होगा। तो वो लोग भी है जो गर्म रहते हैं। अब क्या किया जाता है, पत्नी पक्ष के द्वारा यानी कि पत्नी के द्वारा पति पक्ष के ऊपर यानी कि पति के ऊपर दहेज का केस कर दिया जाता है। और वो केस झूठा ही होता है, क्योंकि दहेज जैसी तो इसमें कोई घटना हुई ही नहीं थी, एक छोटा सा विवाद था, पर यहाँ पे एक प्रेशर डालने के लिए जो एक हथियार है, जो दहेज का केस है, उसका यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है पत्नी के द्वारा, और पति के ऊपर वो केस है जो कर दिया जाता है, और जो भी लोग वहाँ पे बोले थे सभी के नाम है जो उस केस के अंदर लिखवा दिया जाता है। अब पति के द्वारा भी पत्नी के ऊपर, पत्नी पक्ष के जो भी लोग हैं जो पत्नी का साथ दे रहे हैं, उन सभी के ऊपर मानहानि का केस कर दिया जाता है। और पत्नी के द्वारा तो दहेज का केस किया ही गया था। तो ऐसे करके दोनों है जो एक दूसरे के केस के अंदर आते जाते रहते हैं, और ऐसे करके दो साल का टाइम है जो निकल जाता है। अब दो साल का जब टाइम निकल जाता है तो बीच में एक वकील को खड़ा किया जाता है, और वो वकील क्या करते हैं कि यहाँ पे पत्नी पक्ष से बात करते हैं और पति पक्ष की साइड से वकील है जो खड़ा किया जाता है। अब यहाँ पे बात ये की जाती है कि अपन है जो म्यूचुअल डाइवोर्स लेके और अलग हो जाते हैं, और ये जो भी केस चल रहे हैं इन सभी को वापस ले लेते हैं या फिर इन सभी को हम है जो ख़त्म करवा देते हैं। तो ये दोनों पक्षों की बातचीत होती है, और बातचीत के जरिए से उन वकील साहब के माध्यम से है जो दोनों पक्ष मिलते हैं और मिलके म्यूचुअल डाइवोर्स की फाइल कोर्ट के अंदर लगाते हैं, H M A section thirteen B में, जो आपको अच्छे से पता है। ऐसे करके दोनों पक्षों के द्वारा म्यूचुअल डाइवोर्स की फाइल भी लगा दी जाती है, और दोनों के द्वारा एक दूसरे के ऊपर जो केस किए गए थे उन सभी को भी ख़त्म करवा दिया जाता है, वापस ले लिया जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि दोनों का विद इन सिक्स मंथ के अंदर म्यूचुअल डाइवोर्स हो जाता है।
जब यहाँ पे फाइनल डेट होती है, जब यहाँ पे जजमेंट पास होता है, फाइनल ऑर्डर होता है डाइवोर्स का, तो डाइवोर्स होने के बाद में कोर्ट के बाहर दोनों पति पत्नी है जो आपस में मिलते हैं, यानी कि एक दूसरे को बधाइयाँ देते हैं कि कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका डाइवोर्स हो गया, जैसा आप चाहते थे वैसा का वैसा हो गया। पर यहाँ पे दोनों है जो उस डाइवोर्स से बिल्कुल भी खुश नहीं होते हैं। दोनों है जो एक दूसरे को दुखी मन से बधाइयाँ देते हैं और दोनों के आंखों के अंदर आंसू आ जाते हैं। अब दोनों बोलते हैं कि लास्ट टाइम अपन है जो साथ में बैठ के चाय पी लेते हैं, जो भी है लास्ट बातचीत कर लेते हैं। तो वो क्या करते हैं कि साइड में टी स्टॉल होती है, वहाँ पे जाके एक टेबल के ऊपर आमने सामने बैठ जाते हैं और बैठने के बाद में चाय का ऑर्डर देते हैं और वहाँ पे फिर वो बातचीत स्टार्ट कर देते हैं। बातचीत इस तरीके से स्टार्ट कर देते हैं, उस दिन आपने मेरे थप्पड़ मारे। फिर यहाँ पे पति भी बोलते हैं कि आपने मेरे ऊपर चप्पल फेंकी, मेरे को गाली गलौज दी, मेरे को आपने धमकियाँ दी, ऐसे करके। और दोनों है जो पश्चाताप करते हैं। दोनों बोलते हैं, यहाँ पे पति भी बोलता है कि मेरे से गलती हो गई थी और पत्नी भी बोलती है कि मेरे से गलती हो गई थी। फिर दोनों क्या करते हैं कि एक दूसरे के हालचाल पूछते हैं कि यहाँ पे जो आपके शुगर की बीमारी है वो कैसी है, अभी यहाँ पे आपके फ़ायदा है या फिर नहीं है। पत्नी पति से पूछती है और पति भी है जो पत्नी को पूछते हैं कि आपके रीढ़ की हड्डी में जो बैक में जो दर्द होता था वो अभी ठीक है या फिर नहीं है, यानी कि इस तरीके से हालचाल पूछते हैं, क्योंकि दोनों है जो आमने सामने दो साल के बाद में इस तरीके से बातचीत करते हैं। तो ऐसे एक दूसरे के बारे में बातचीत करते करते एक बहुत लंबा है जो टाइम भी निकल जाता है, बीच में चाय भी आ जाती है और जब चाय भी आती है तो उस चाय को एक दूसरे को एक दूसरे के हाथ के द्वारा पिलाया जाता है। यानी कि पति क्या करते हैं, पत्नी को अपने हाथ से चाय पिलाते हैं और पत्नी है जो पति को हाथ से चाय पिलाती है। अब एक दूसरे को ऐसे बोलते हैं कि आप जब मेरे से इतना प्यार करते हैं, यानी कि पति बोलते हैं पत्नी को कि आप मेरे से जब इतना प्यार करती हैं, और पत्नी बोलती है कि आप जब मेरे से इतना प्यार करते हैं तो ये नौबत कहाँ से आ गई, आज अपने को डाइवोर्स क्यों लेना पड़ गया। तो फिर वही बात आती है कि अगर उस विवाद को अगर अपन वहीं पे यानी कि आपसी समझाई से ही शांत कर लेते तो आज ये नौबत नहीं आती। अपन किसी के बहकावे के अंदर आ गए, यानी कि बाहरी लोगों ने इस तरीके से अपने को बहकाया उकसाया कि नौबत यहाँ तक आ गई, जबकि वो एक छोटी सी बात थी। तो यहाँ पे फिर दोनों विचार करते हैं, बोलते हैं कि अपन फिर से क्या एक हो सकते हैं, क्योंकि दोनों ने है जो दो साल के अंदर बहुत ज़्यादा दुख देखे हैं, यानी कि पति को भी यहाँ पे काफ़ी सारे दुखों का सामना करना पड़ा है, पुरानी यादों के सहारे है जो पति को भी जीना पड़ा है और पत्नी को भी यहाँ पे पुरानी यादों के सहारे जीना पड़ा है। पत्नी को भी कई तरह के ताने मिले हैं आस पड़ोस से, उनकी भाभियों से, यानी कि वो भी घुट घुट के जी रही थी। तो यहाँ पे दोनों है जो इमोशनल हो जाते हैं, रोते हुए है जो दोनों बोलते हैं कि अब इस तलाक के कागज़ की अपने को ज़रूरत नहीं है, और उस कागज़ को वहीं पे फाड़ देते हैं और दोनों है जो फिर से एक हो जाते हैं, गले लग जाते हैं और फिर वो क्या करते हैं कि दोनों साथ साथ यानी कि पति के घर है जो पत्नी चली जाती है। यानी कि इससे आपको क्या समझ में आया, एक छोटी सी बात की वजह से है जो मामला इस हद तक बढ़ गया कि यहाँ पे रिश्ता है जो टूट गया, यानी कि डाइवोर्स हो गया। पर यहाँ पे अंत में दोनों ने एक समझ से काम ली, इनके बाद में समझ में आया कि यहाँ पे केवल छोटी सी बात थी, उसकी वजह से नौबत आई है और दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, तो इस वजह से है जो दोनों वापस से एक हो गए। तो ये जानकारी आपके समझ में आ गई होगी कि पति पत्नी एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। अगर यहाँ पे कोई छोटी सी बात है तो उसको बढ़ाओ मत, आपसी समझाइश से उस बात को वहीं पे शांत करो। अगर वो बात वहीं पे शांत हो रही है तो उस मैटर को बढ़ाने से कोई भी मतलब नहीं है। जो भी भारी लोग आपको उकसा रहे हैं, आपके ऊपर एक प्रेशर कर रहे हैं कि आपको ये करना चाहिए वो करना चाहिए, तो आपको उनकी बातों के अंदर नहीं आना है, क्योंकि लाइफ आपकी है, उनकी नहीं है। वो तो अपनी लाइफ के अंदर अच्छे से खुश है, अच्छे से उनकी लाइफ है जो निकल रही है। तो जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और शेयर भी करिए, जो और लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके, वो भी है जो इस जानकारी का फ़ायदा उठा सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।